जब भी आप ऐसी किसी mobile loan application के माध्यम से loan लेते हैं जो play store पर available है और आपको आपके pen card, आधार card और cable selfie के base पर loan दे देती है आप उसका भुगतान करने में थोड़ी सी देरी करते हैं तो recovery agent के द्वारा आपको एक धमकी दी जाती है कि अगर आपने भुगतान नहीं किया हम आपके relative में call करेंगे हम आपकी new photo बनाएंगे हम आपके साथ में ऐसा कर देंगे हम आपके साथ में वैसा कर देंगे अब इस धमकी से लोग बहुत ज़्यादा कम डरने लगे हैं लोग aware हो गए हैं लोग पुरी तरीके से जागडू हो चुके हैं लोगों ने पुरी तरा से इस सब चीजों पर अध्यान करके इसका तोड़ निकाल लिया है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हमारे एक subscriber को recovery agent ने ऐसी धमकी दी है कि उसका दिमाग पुरे तरीके से भूम गया उसको समझ नहीं आया वो क्या करें आप भी पुरे तरीके से हिल जाएंगे इस धमकी को सुनने के बाद आप पुरे तरीके से नहीं समझ पाएंगे कि आपको क्या करना चाहिए हम इस वीड वीडियो को skip करते हैं आपको हम जो इस वीडियो में information दे रहे हैं आप सो प्रतिशत मिस कर देंगे अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं और आप चाहते हैं हम आपके लिए इसी प्रकार की useful valuable information लेकर के आते रहें आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में वेल आइकन को प्रेस कर दें और ओन कर दें और notification को उससे क्या होगा कोई भी हमारे द्वारा वीडियो लेकर के आई जाएगी उसका notification आपको सबसे पहले मिल जाएगा आपको ये हमारा यूट्यूब चैनल स स्टार्ट कर लेते हैं हमारा आज का वेडियो कैज अगर आज की डेट में प्ले स्टोर ओपन किया जाए तो प्ले स्टोर पर ऐसी अनगीनत application विलेंगी जो की व्यक्ति को pen card, आधार card और केवल selfie के base पर ही आसानी से एक बड़े amount को देने का दावा करती हैं जैसे 50,000, 60,000, 70,000, 80,000 जब व्यक्ति पूरी तरह से उस application को download करता है तो download करने के बाद में pen card, आधार card और एक selfie देता है अपनी proper detail update करता है तो उसको loan दे दिया जाता है 1000, 2000, 3000, 4000 और वो भी पूरे 7 days के लिए 7 days बाद जब व्यक्ति उस 2-3,000 रुपे के loan का बुगतान नहीं करता है तो उसको काफी calls करके धमकाय जाता है डराय जाता है काफी उनके साथ में बहुत ज़्यदा उत्पीडन किया जाता है और उसके मान सम्मान को खंडित कर दिया जाता है ऐसा काम करती है वो application जो RBI के NBFC के साथ में authorized नहीं होती जो की पुरी तरीके से fraud होती है जो की पुरी तरीके से fake होते है जिनका कोई license नहीं होता अब भी हमारे एक subscriber है वीजे वीजे ने loan ले लिया एक ऐसी ही loan application के माध्यम से जिसकी rating वगएरा 4.7 की थी जिसके reviews वगएरा एकडम perfect थे कोई भी दिक्कत परिशाने वाली बात नहीं थी और about section में उसने अच्छी अच्छी बाते लिखी हुई थी यह सब चीजे हो दें के बाद में जब व्यक्ती ने अपना pen card आधार card लगाया तो उसको 7 दिन के लिए loan मिल गया 4150 रुपे का 4150 रुपे के उसको जो पैसे देने थे वो देने थे कितने 500 रुपे गंदे ने loan ले लिया और उसको समझ नहीं आया कि यह हो क्या गया जब उसने payment नहीं किया काफी वो recovery agent को बताता रहा कि हम ऐसा अभी हमारी problem है हम payment नहीं कर पा रहे हैं यह सब चीजे हैं तो उसको पहले तो धमकी दी गई कि हम तेरे relative में call करेंगे तो payment नहीं करेगा तो अगर तू payment कर देगा तो अच्छी बात है ठीक नहीं तो तू payment नहीं करेगा तो एक दिक्कतोर है तेरी news photo मना दी जाएगी तेरे relative में viral कर दी जाएगी बंदा इस सब चीजों से तो माना ही नहीं बंदे ने clear कह दिया जो करना है वो कर लो भाईया मेरे पास अभी पैसे नहीं है तुमने मुझे गलत तरीके से अवैज तरीके से पैसा दिया है जब बंदे की कोई नहीं सुन रहा था उस recovery agent की बंदा सुनी नहीं जा था कुछ भी कहले वो तो उसने एक plan बनाया और plan बना करके उनको कहा कि तेरे phone में फलाने व्यक्ति के photo है तेरी wife के photo है तेरे photo है हम तेरी wife के photo और तेरे photo को बेच देंगे हम sell कर देंगे बंदे ने और कह दिया कि मेरे पास में अभी पैसे नहीं है बाकी पैसे मैं बाद में payment करूँगा 3750 रुपे देने के बाद भी contact list में call करना शुरू कर दिया और उसको डराना धमकाना शुरू कर दिया और blackmail जारी रहा उसको समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे उसका संपर्क फिर हम हमसे हुआ हमसे संपर्क होने के बाद में उसको हमने guide कर दिया अच्छे तरीके से चीजों को समझा दिया और उसको बता भी दिया कि उसको क्या करना चाहिए अगर आप भी इसी प्रकार से प्रताडित है और आपके साथ में भी ऐसा कोई issue create हो रहा है fraud loan application को लेकर के तो relative में एक ओल करें फिल्कुल नीडर ना relative को कह दे एक status आप लगा सकते हैं एक story लगा सकते हैं बता सकते हैं कि देखिए फरजी loan application है और मेरे साथ में ऐसा issue create हुआ है आप इस पर ध्यान दे अगर relative फिर भी अच्छे तरीके से ध्यान नहीं दे रहे हैं और आपकी बातों को नहीं समझ रहे हैं आपको पुरे तरीके से कह रहे हैं कि भाई यह तो payment करते हैं हमें परिशानी हो रही है तो आप पुलिस station में भी शिकायच दर्ज करा सकते हैं cyber crime में भी शिकायच दर्ज करा सकते हैं इसके लिए आपको काफी अच्छा help हो जाएगा आप वो जो आपने शिकायद की है उसकी copy अपने status में लगा सकते हैं या फिर अपने यार दोस्त को भेज सकते हैं जिसे की उनको विश्वास हो जाए कि ऐसा होगा अब आपके मन में भी ये सवाल होगा कि आपका जो data है ये जो fraud loan application है इनके पास होता है या नहीं होता है ज्यादा तर cases में देखे इनकी permission आपके mobile phone में जो files हैं उनकी permission photos, videos, microphone हर चीज की permission ले ली जाती है तो data तो ये आपके phone का निकाल लेते हैं और आपकी email ID का password वगेरा भी ये निकाल लेते हैं क्योंकि बहुत से व्यक्ति क्या करते हैं email पर ही बहुत से passwords अपने save रखते हैं तो वो सब सीजे ये लोग कर लेते हैं तो data तो इनके पास में पहुंच जाता है अब अगर आपको ऐसी धंकी मिले आपको करना क्या चाहिए तो last आपको cybercrime में ही संपर्क करना चाहिए यही आपके पास में option है आपको cybercrime में complaint करनी होगी और रही बात photos, videos वगरा की तो देखिए जब आप इनको दे तो होतकता है आपकी जो problem है short out हो जाए लेकिन इसके अत्रिक्त कोई और option तो मुझे नजर नहीं आता कि मैं आपको वैसे ही बताने रहूँ कि मैं data इनसे delete करा दूँगा ये करा दूँगा आपने अगर application को download कर दिया तो समझो आपने data अपना इनको sell ही कर दिया क्योंकि लोन आपको दे किस विहाब पर रहे हैं ये pen card, आधार card, cable, selfie के विहाब पर loan नहीं दे रहे हैं ये आपके mobile phone का सारा data लेते हैं और सारा data लेने के बाद में जो मुझे बहुत से लोगों ने बताया है उनका यही क्याना है जो recovery agents हैं कि भहिया data को sell तक कर दिया जाता है लोग लगा करके फलाना ढिकाना ये सब तीजे करकर जे तो देखिए फ्रोड लोन application से अगर आपको ऐसी धंकी मिल रही है तो ऐसी धंकी सुनकर के हर एक व्यक्ति का दिमाग किल जाएगा और बंदे ने 3750 रुपे दिये फिर भी उसको दिक्कत आई आगे हमने कह दिया एक पैसा लोन application से आप चाहते हैं ओन को हम आपकी help करें तो आप हमारे WhatsApp नंबर पर अपनी details send कर सकते हैं जैसे अपना नाम, अपना mobile नंबर प्लस आपका जो current issue है वो आपका एक appointment हम लोग fix कर देंगे और उसी appointment date और time पर आपको control करके आपकी problem को solve कर देंगे तो आप हमारी telephone की help लेने के लिए आपको minimum सभी charge pay करना पड़ेगा लेकिन यह जो आप WhatsApp नंबर देख पा रहे होंगे न नीचे screen पर इस पे आपको WhatsApp भी करना है call करेंगे SMS करेंगे कोई reply नहीं मिलेगा only WhatsApp पर ही reply मिलेगा और WhatsApp पर name, mobile नंबर और आपका जो current issue है वो type करें फास्तु कुछ च section में जरूर बताएं आप किस fraud loan application से प्रतारित हैं, किस fraud loan application ने आपको परिशान किया हुआ है, किस fraud loan application ने आपका जीना हराम किया हुआ है, comment section खुला है, बाकि आप हमारे सभी social media accounts पर हमें follow कर सकते हैं, जैसे Instagram और Twitter तो अब X हो गया है, X और Facebook, बाकि हमारा एक Telegram चैनल भी है at the rate जैजन सकती आप लिखेंगे, आपको मिल जाएगा, आप उसे भी सब्सक्राइब कर लिजेगा, छोटे छोटे अपडेट मापरम आपके लिए करके आते रहते हैं, बावाई, टेक केर जैहिन, वंदे मापरम, तो ये धमकी भी अब दे रहे हैं, recovery agent